खाना क्या है? अब देखते हैं इसका तीसरा और चौथा रूल। तीसरे रूल के अनुसार जिन चीज़ों को ज़्यादा समय तक नहीं रखा जा सकता, वे खाना है। जैसे कि घर पर बनाई हुई टमाटर की चटनी कुछ ही दिन चलती है, अगर हम फ्रिज में भी रखें तो। लेकिन टमाटर केचप जो फैक्ट्री में बनाई जाती है, वह चलती है दो साल। तो इनमें से खाना है टमाटर की चटनी और खाद्य जैसा पदार्थ है टमाटर की केचप। ज़रा समझते हैं यह रूल क्यों बना। अगर हम अपने आसपास देखें तो हम पाएँगे कि किसी भी आइटम में अगर ज़िंदगी यानी प्राण है या लाइफ है तो वह मृत्यु के बाद धीरे धीरे सड़ने लग जाता है। जैसे कि एक पत्ता झड़ने के बाद धीरे धीरे मुरझाता है। अगर एक जानवर की मृत्यु हो गई हो तो कुछ समय बाद उसका शरीर बदबू देने लगता है। फल भी अगर ज़्यादा देर तक बाहर रख दिए जाएँ तो वो धीरे धीरे सड़ जाते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि इन सब के अंदर प्राण शक्ति यानी ज़िंदगी है और जब हम ऐसी कोई भी चीज़ खाते हैं तब वही प्राण शक्ति फल, पौधे या जानवर वह हमें भी मिलती है। इसका मतलब जिस चीज़ में प्राण है वह कुछ देर ही चलती है और उसी तरह जिस चीज़ में प्राण नहीं है वह बहुत लंबी देर चलती है। जैसे कि प्लास्टिक, पत्थर, स्टील, एल्यूमिनियम, नायलॉन, इन सब के अंदर प्राण नहीं है और ये बहुत लंबा चलते हैं। तो केमिकल से भरे हुए खाने में प्राण नहीं है या बहुत कम है और तभी वह बहुत लंबा भी चलते हैं। सभी रूलों के बारे में ध्यान दें कि हमें हर रूल के पीछे का कारण समझना ज़रूरी है। ये रूल 90 से पचानवे प्रतिशत समय सही बैठते हैं, लेकिन कभी-कभी इन रूल के भी एक्सेप्शन होते हैं।
यानी कुछ अपवाद।
जैसे अगर हम तीसरे रूल को देखें तब ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो प्राकृतिक तौर से खाना होते हुए भी लंबे समय तक चलती हैं, जैसे
अचार और घी,
सूखा मेवा या ड्राई फ्रूट और छत्ते से निकला हुआ शहद। और अब आते हैं चौथे रूल पर, वह है
जितनी कम प्रोसेसिंग उतना ज्यादा उसे खाना कहेंगे और जितनी ज्यादा प्रोसेसिंग उतना कम उसे खाना कहेंगे।
उदाहरण के तौर पर प्राकृतिक रूप पर पाए जाने वाला गन्ना सबसे पास है नेचर के और वह है खाना।
गन्ने से फिर बनता है गुड़, गुड़ से फिर बनता है बूरा, जिसको और प्रोसेसिंग कर करके बनाया जाती है चीनी। तो जैसे जैसे हर स्टेप पर प्रोसेसिंग हो रहा है, वह आइटम खाने से धीरे धीरे खाद्य जैसा पदार्थ बन रहा है। लास्ट तक आते आते खाद्य जैसा पदार्थ अपने नेचुरल प्राकृतिक फॉर्म से इतना अलग हो जाता है कि आप उसे देखकर पहचान भी नहीं सकते कि वो कहाँ से आया था। यदि आपको पता नहीं होता कि चीनी किससे बनती है, तो क्या आप चीनी को देखकर कभी भी ये अंदाज़ा लगा पाते कि ये गन्ने से आता है? नहीं, क्योंकि गन्ने से चीनी बनाते बनाते उसके सारे पोषक तत्व निकल चुके हैं। इसके और कई उदाहरण हैं, जैसे फल से बनता है जूस, उसको और प्रोसेस करेंगे तो बनेगा जैम। चने से बनता है बेसन, और बेसन को और ज़्यादा प्रोसेस करेंगे तो बनेगा नमकीन, जो खाना नहीं है। गेहूँ से बनता है आटा, उससे बनता है मैदा, और और ज़्यादा प्रोसेसिंग करने के बाद बनता है बिस्किट। क्या आप बिस्किट को देखकर कभी भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वह गेहूँ के पौधे से उगा होगा? नहीं, क्योंकि वह अपने प्राकृतिक रूप से बहुत दूर आ चुका है। तो ये रूल दोबारा दोहराते हैं, जितनी ज़्यादा प्रोसेसिंग होती रहती है वह आइटम उतना कम रहता है खाना और बन जाता है खाद्य जैसा पदार्थ, जिसमें कोई पोषण नहीं होता और वो हमारे शरीर में कई प्रकार की बीमारियों की जड़ बनता है।